नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल Jyotish Granth Ganga में। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, पूरे 500 वर्षों के बाद बन रहा है दिव्य दुर्लभ योग 6 और 7 सितंबर को श्री कृष्ण जन्माष्टमी। इस दिन यानी कृष्ण जन्माष्टमी के दिन चुपचाप गाय माता को खिला दें। ये एक छोटी सी चीज रोड़पति भी होंगे, करोड़पति मिलेगी, सभी संकटों और कष्टों से मुक्ति, मृत्युदंड पितृ दोष से मिलेगी मुक्ति, पूरे साल आपके घर में भरे रहेंगे अन्न धन के भंडार। यूं कहें कि आपकी सात पुश्तें तक करेंगी आपके रुपयों पैसों पर राज। जी हाँ दोस्तों, सात पीढ़ियों तक बैंक बैलेंस बढ़ता ही चला जाएगा, दुख दूर हो जाएंगे और सुख आपके कदमों में आ जाएंगे, सुख आपके कदम चूमेंगे। यदि आप 6 और 7 सितंबर को यानी जन्माष्टमी के दिन चुपचाप ये एक खास और महत्वपूर्ण चीज गाय माता को खिला देते हैं, ये छोटी सी चीज खिलाने से भगवान श्री कृष्ण प्रसन्न होते ही होते हैं। समझ लेना, भगवान श्री कृष्ण जी गायों को बहुत प्रेम करते थे। यकीन मानिए, यदि आप गाय माता को यह चीज खिला देते हैं तो भगवान श्री कृष्ण अत्यंत प्रसन्न हो जाएंगे। जीवन के जो भी दुख दर्द संकट है, समस्त संकट कष्ट दूर हो जाएंगे और आपके जीवन में अपार धन संपत्ति की प्राप्ति हो जाएगी, गरीबी समाप्त हो जाएगी, जीवन के दुख दर्द संकट कष्ट दूर हो जाएंगे, सुख आपके कदम चूमेंगे, सुख आपके पास आ जाएंगे। समझ लेना, यदि ये एक छोटी सी चीज गाय माता को खिला देते हैं। दरअसल जन्माष्टमी के दिन तो दोस्तों कौन सी खास और महत्वपूर्ण चीज है, इस वीडियो में आपको वो ही बताएंगे जिस चीज को खिलाने से भगवान श्री कृष्ण प्रसन्न हो जाते हैं, भक्तों की समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण कर देते हैं। तो दोस्तों, अपने और अपने परिवार के फायदे के लिए पूरा वीडियो को पूरा देखे बिना नहीं जाना। यदि आज की वीडियो को आपने मिस कर दी दोस्तों, आपको जो लाभ मिलना है इन उपायों को करने से वे लाभ आपको नहीं मिल पाएगा, क्योंकि यह उपाय आपको शायद ही किसी YouTube channel पर देखने को मिलेंगे। जो हम इस वीडियो में हम आपके लिए चमत्कारिक उपाय लाए हैं, भगवान श्री कृष्ण जन्माष्टमी से गाय माता से जुड़े उपाय है। तो दोस्तों पूरा वीडियो देखना और वीडियो शुरू करें। सबसे पहले तो आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, भगवान श्री कृष्ण का नाम लेकर वीडियो को लाइक कर दीजिए और सच्चे मन से कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण लिख देना, जिससे आपकी समस्त मनोकामनाएं भगवान श्री कृष्ण गौमाता पूर्ण करें और आपके जीवन में अपार संपत्ति की प्राप्ति हो। और दोस्तों ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर जरूर कर देना ताकि और लोगों का भी भला हो और लोग भी इस वीडियो से लाभ उठा सकें। दोस्तों सबसे पहले तो आपको बता दें कि जन्माष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण के बाल गोपाल स्वरूप की पूजा होती है। जन्माष्टमी के दिन लोग उपवास रखते हैं और कृष्ण के लिए प्रेम से भक्ति गीत गाकर और रात में जागरण कर उनको मनाते हैं। आपको बता दें, जन्माष्टमी का त्योहार भगवान श्री कृष्ण के जन्म के प्रतीक के।
रूप में मनाया जाता है। इससे कृष्णा जन्माष्टमी या गोकुलाष्टमी के नाम से भी जानते हैं। भगवान श्री कृष्ण के अनुयायियों के लिए जन्माष्टमी का त्योहार बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्व रखता है। यह त्योहार कृष्ण पक्ष की अष्टमी के दिन मनाया जाता है। जन्माष्टमी का त्योहार देश में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में धूमधाम से मनाया जाता है। जब दोस्तों सबसे पहले तो जानें इस बार जन्माष्टमी का त्योहार कब मनाया जाएगा। आपको बता दें कृष्ण जन्मोत्सव के लिए लोग व्रत रखते हैं और रात में 12 बजे भगवान श्री कृष्ण के जन्म के बाद प्रसाद जो है प्रसाद को वितरण करके अपना व्रत खोलती हैं। इस साल भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी थी 6 सितंबर को दोपहर तीन बजकर सैंतीस मिनट से हो रही है शुरुआत और इसका समापन अगले दिन यानी 7 सितंबर की शाम चार बजकर चौदह चौदह मिनट पर हुआ। शास्त्रों के अनुसार भगवान श्री कृष्ण का जन्म रात्रि 12 बजे रोहिणी नक्षत्र में हुआ था। इसे मान्यता के अनुसार ग्रस्त जीवन वाली 6 सितंबर को भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव मनाया जाएगा। ग्रस्त जीवन वाली मथुरा में भी जन्माष्टमी 6 सितंबर को ही मनाई जाएगी। इसी दिन रोहिणी नक्षत्र का संयोग बन रहा है। वहीं वैष्णव संप्रदाय में श्री कृष्ण की पूजा का अलग विधान है, इसलिए वैष्णव संप्रदाय में 7 सितंबर को जन्माष्टमी का त्योहार मनाया जाएगा। समझ में आ गया। और आपको बता दें कि जन्माष्टमी का व्रत पूजा विधि भी बता देते हैं। गाय माता के उपाय बताने से पहले दोस्तों क्या करें, इस दिन आप जन्माष्टमी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाए, घर के मंदिर की साफ सफाई करें, घर के मंदिर में दी प्रज्वलित करें, सभी देवी देवताओं का अभिषेक करें, जलाभिषेक। इस दिन भगवान श्री कृष्ण के बालस्वरूप यानी लड्डू गोपाल की पूजा की जाती है। लड्डू गोपाल का जलाभिषेक जरूर करें। इस दिन लड्डू गोपाल को झूले में जरूर बैठाएं, लड्डू गोपाल को झूला झुलाएं, अपनी इच्छानुसार लड्डू गोपाल को भोग लगाएं। इस बात का ध्यान दें कि सिर्फ भगवान को चीजों का ही भोग लगाया जाता है। लड्डू गोपाल की सेवा पुत्र की तरह करें। इस दिन रात्रि पूजन का महत्व होता है क्योंकि भगवान श्री कृष्ण का जन्म रात में हुआ था। रात्रि में भगवान श्री कृष्ण की विशेष पूजा अर्चना आपको करनी चाहिए। लड्डू गोपाल को मिश्री मेवा का भोग लगाए, लड्डू गोपाल की आरती करें। इस दिन अधिक से अधिक लड्डू गोपाल का ध्यान करें। इस दिन लड्डू गोपाल की अधिक से अधिक आपको सेवा करनी चाहिए। और आपको बता दें इस दिन भगवान श्री कृष्ण के साथ साथ देवकी जी की मूर्ति भी स्थापित करनी चाहिए। देवकी, वासुदेव, बलदेव, नंद, यशोदा और माता लक्ष्मी जी का इन सब का नाम लेते हुए विधिवत पूजा अर्चना आपको करनी चाहिए। आपको बता दें इस व्रत में रात में 12 बजे के बाद ही खोला जाता है इस व्रत को। इस व्रत में अनाज का उपयोग नहीं किया जाता। के रूप में सिंघाड़े के आटे की पकौड़ी, मावे की बर्फी, सिंघाड़े के आटे का हलवा का आदि का आप कर सकते हैं। और दोस्तों अब बात करें कि आपको इस दिन यानी कृष्णा जन्माष्टमी के दिन गाय माता को ऐसी कौन सी खास चीजें खिलानी है जिससे भगवान श्री कृष्ण प्रसन्न हो जाते हैं, जीवन से तत्काल गरीबी को समाप्त कर देते हैं और युकेश सात पीढ़ियों तक बैंक बैलेंस चला जाता है। बस आप उस पे तक रुपयों पैसों पर रास करेंगे, गरीबी समाप्त, दुख दूर, सुख आपके कदमों में आ जाए और भगवान श्री कृष्ण दर्शन हो जाएगा। तो दोस्त को ध्यान से सुनना। सबसे पहला उपाय इस दिन आपको क्या करना है, जो गाय माता के लिए पहली रोटी बनाए या दोस्तों पहली रोटी पर आप हल्दी, गुड़ और घी रखकर भगवान श्री कृष्ण का नाम लेते हुए गाय माता को पहली रोटी खिलाया इस दिन कृष्ण जन्माष्टमी के दिन और अपनी मनोकामनाएं मांगी। दोस्तों आपकी समस्त इच्छाएं पूर्ण हो जाएंगी। वह श्री कृष्ण की कृपा से अन्न धन के भंडार आपके घर में आजीवन भरे रहेंगे, लाभ मिलेगा। और दोस्तों साथ ही साथ इस दिन यानी कृष्ण जन्माष्टमी के दिन आपको कोई भी पीला फल ले लेना है। पीला फल और पीले फल ऑफर पीले फल पर आपको स्वस्तिक बनाना है, हल्दी से स्वस्तिक बना लें और इसके बाद भगवान श्री कृष्ण का नाम लेते हुए मन ईमानदार का स्मरण करते हुए गाय माता को खिला दी। कोई भी एक पीला फल ले ले, स्वस्तिक बनाकर हल्दी से उस फल के ऊपर गाय माता को यदि आप खिला देते हैं तो दोस्तों चारों दिशाओं से आपको लाभ प्राप्त हो जाएगा। ऐसा शुभ सही होंगे। पूरे 500 वर्षों के बाद ऐसा शुभ संयोग बना है जिसमें आपको लाभ मिलना पाते हैं। और दोस्तों आप क्या करें, इस दिन यानी कृष्ण जन्माष्टमी के दिन आपको ज्ञान आरती की लुई बनानी है, आटा लेना है, उसमें गंगाजल की कुछ बूंदें डाले, पानी से आटे कूद ले, इसमें आप थोड़ा आप मिश्री डाल ले इसी आटे में, ठीक है। मिश्री वगैरह डालने के बाद इनकी लोई बना लिया, छोटी छोटी आटे की लोई 11 लोई बना लें और इनके ऊपर प्रत्येक 11 लोई के ऊपर हल्दी से टिकट कराने, हिंदी से मतलब स्पर्श कराने, हल्दी का स्पर्श प्रत्येक 11। और इसके बाद इन 11 लोगों को अब भगवान श्री कृष्ण कृष्णा करते हो उनसे मनोकामना मांगते हुए गाय माता को खिला दिया एक एक कर इन 11 लोगों को। तो दोस्तों धीरे धीरे जीवन से आपकी समस्याएं दूर हो जाएंगी, परेशान हैं खत्म हो जाएंगी, आपको लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। और दोस्तों जाते जाते एक बहुत ही खास और प्रभावशाली उपाय बता देते हैं। इस उपाय को करने से तो भगवान श्री कृष्ण यूं कहे प्रसन्न हो जाएंगे, अति प्रसन्न हो जाएंगे। ध्यान से सुनो क्या करें दोस्ती, आपको अपने हाथ के ऊपर अपने हत्थे नहीं पर माखन और मिश्री रख लेनी है। माखन और मिश्री आपको अपनी हथेली पर रखनी है और गाय माता को इस प्रकार खिलाए जैसे कि वो जिन से इसे चाट ले, जीभ से चाटना, अपनी हथेली पर रख ली माखन और मिश्री और भगवान श्री कृष्ण का स्मरण करते हुए गाय माता को से चटा दिया वो जीभ से इसे चटनी। तो दोस्तों समझ लेना उसी समय से आपका अच्छा।
समय शुभ जाए उसी समय से गरीबी समाप्त हो जाएगी, जीवन के तमाम प्रकार के दुख दर्द संकट कष्ट दूर हो जाएंगे। स्वयं भगवान श्री कृष्ण आपकी मनोकामना पूर्ण कर देंगे। देखो इतने प्रसन्न हो जाएंगे। इस उपाय से भगवान श्री कृष्ण की कृपा आपके नहीं आने वाली सात वीडियो तक आपको बल पड़ रही होती। इतना प्रभावशाली उपाय कृष्ण जन्माष्टमी के दिन जरूर करें, विशेष लाभ मिलेगा। तो दोस्तों ये कुछ उपाय और महत्वपूर्ण जानकारियां आशा करते हैं आपको वीडियो लाइक कर देना, वीडियो पोस्ट शेयर देना, कमेंट्स कमेंट्स बॉक्स से लिख देना। धन्यवाद।